नवरात्रा के अंतिम दिन शहर के देवी मंदिरों में बुधवार सुबा से भक्तों की भीर लगी हुई है। इसके साथ ही राम नवमी के मौके पर नगर में निकलने वाले शोभा यात्रा को लेकर धूमधाम से तैयारी पूरी हो चुकी है। नवरात्रा एवं राम नवमी को सकुषल संपन्न कराने के लिए वहनों के आवागमन में परिवर्तन किया गया है सुरक्षा के मद्देनजर सभी देवी मंदिरों पर पुलिस बल तैनात किया गया है शहर के सभी देवी मंदिरों में माता रानी की पूजा अर्चना करने और आर्शिवाद लेने के लिए बुधवार भोर से भक्तों का रिला लगा हुआ है सुरक्षा के मद्देनजर सभी मंदिरों पर पुलिस बल तैनात किया गया और CCTV एवं ड्रोन से निग्रानी की जा रही है राम नवमी की शोभा यात्रा को सकुषल संपन्न कराने के लिए जिम्मेदार पुलिस अधिकारी खुद निग्रानी करने में जुटे हुए है मंदिरों में माता सिध्धिदात्री स्वरूप का पूजन करते हुए परिवार की सुख समृद्धी की मनोकामना की मंदिर और घरों में सुबह से ही कन्या भोज का भक्तों के द्वारा आयोजन कराया गया महिलाओ ने मंदिरों में पूजन कर सौभागय की मान की है जिले में सभी देवी मंदिरों में सुभा से ही भक्तों की भीर जुट रही है मा सिद्धिदात्री नवदुर्गा में अंतिम भक्तों और साधकों को सभी सिद्धिया प्रदान करने में समर्थ है देवी पुरान के अनुसार भगवान शंकर ने उनकी कृपा से ही सिद्धियों को प्राप्त किया था इनके अनुकमपा से भगवान शिव का आधा शरीर देवी का हुआ था इसी कारण वो अर्धनारीश्वर नाम से प्रसिद्ध हुए